Hello kids, welcome to Ritu ma'am's online class. बच्चों, आज हम लिंग व उसके भेदों को अनेक उदाहरणों सहित समझेंगे और हमारी हिंदी भाषा में लिंग पहचानने व परिवर्तन के लिए अनेक नियमों का सहारा लिया जाता है। आज हम उन्हीं नियमों के साथ व अनेक उदाहरणों के साथ लिंग परिवर्तन भी समझेंगे। तो सबसे पहले इस तस्वीर पर नजर डालते हैं। यहाँ पर रोहन की बर्थडे पार्टी चल रही है और रोहन के साथ कौन-कौन है? रोहन की माताजी, पिताजी, रोहन के दादा, दादी, चाचा, चाची, भाई, बहन और सभी भी मौजूद हैं। तो यहाँ पर जो संज्ञा शब्द इस्तेमाल हुए वो हैं पिता, माता, दादा, दादी, चाचा, चाची, भाई, बहन। ये सभी संज्ञा शब्द या तो पुरुष जाति से संबंधित हैं या फिर स्त्री जाति से संबंधित है। इन्हीं शब्दों अर्थात शब्द के जिस रूप से उसके पुरुष या स्त्री जाति के होने का बोध हो उसे लिंग कहते हैं। इसके दो भेद होते हैं, पुल्लिंग व स्त्रीलिंग। संज्ञा के जिस रूप से पुरुष जाति का बोध हो उसे पुल्लिंग कहा जाता है, जैसे पिता, दादा, भाई, शेर, मोर, धोबी। और संज्ञा के जिस रूप से स्त्री जाति का बोध हो उसे स्त्रीलिंग कहते हैं, जैसे माता, दादी, चाची, शेरनी, मोरनी, धोबिन आदि। अब लिंग परिवर्तन अर्थात लिंग बदलो। यहाँ पर लड़का एक पुल्लिंग शब्द है, इसको हम स्त्रीलिंग में परिवर्तित करेंगे तो होगा लड़की। इसी तरह से अध्यापक एक पुल्लिंग शब्द है और इसको हम स्त्रीलिंग में परिवर्तित करेंगे तो होगा अध्यापिका। लिंग परिवर्तन के लिए पुल्लिंग शब्दों के अंत में स्त्रीलिंग सूचक कुछ प्रत्यय जोड़े जाते हैं। इनको हम उदाहरण सहित समझते हैं। पुल्लिंग शब्दों के अंत में ई जोड़कर दादा, दादी, चाचा, चाची, पुत्र, पुत्री, मामा, मामी। अब पुल्लिंग शब्दों के अंत में नी जोड़कर मोर, मोरनी, शेर, शेरनी, भील, भीलनी, सरदार, सरदारनी।
पुल्लिंग शब्दों के अंत में इया जोड़कर। बंदर बंदरिया, चूहा चूहिया, डिब्बा डिबिया, गुड्डा गुड़िया, लोटा लुटिया, बूढ़ा बुढ़िया। अब पुल्लिंग शब्दों के अंत में इन जोड़कर, जैसे पुजारी पुजारिन, सांप सांपिन, नाग नागिन, माली मालिन, पड़ोसी पड़ोसिन, नाई नाइन। पुल्लिंग शब्दों के अंत में आनी या आणी जोड़कर भी स्त्रीलिंग शब्द बनाए जाते हैं, जैसे जेठ जेठानी, नौकर नौकरानी, देवर देवरानी, सेठ सेठानी, राजपूत राजपूतानी, इंद्र इंद्राणी, भव भवानी। पुल्लिंग शब्दों के अंत में आ प्रत्यय जोड़कर छात्र छात्रा, बाल बाला, प्रिय प्रिया, शिष्य शिष्या, आचार्य आचार्या। अब पुल्लिंग शब्दों के अंत में आइन प्रत्यय जोड़कर, जैसे लाला ललाइन, ठाकुर ठाकुराइन, पंडित पंडिताइन, हलवाई हलवाइन। पुल्लिंग शब्दों के अंत में वती जोड़कर, जैसे धनवान धनवती, बलवान बलवती, गुणवान गुणवती, रूपवान रूपवती। अब पुल्लिंग शब्दों के अंत में इका जोड़कर, जैसे नायक नायिका, शिक्षक शिक्षिका, गायक गायिका, सेवक सेविका, बालक बालिका, पाठक पाठिका, लेखक लेखिका, अध्यापक अध्यापिका। पुल्लिंग शब्दों के अंत में मति जोड़कर, जैसे श्रीमान श्रीमती, भगवान भगवती, बुद्धिमान बुद्धिमती, आयुष्मान आयुष्मती। ता को त्रि में बदलकर, जैसे नेता नेत्री, दाता दात्री, कर्ता कर्त्री, अभिनेता अभिनेत्री। अब ई के स्थान पर इनी या इणी जोड़कर, जैसे आज्ञाकारी आज्ञाकारिणी, ब्रह्मचारी ब्रह्मचारिणी, तपस्वी तपस्विनी, अधिकारी अधिकारिणी। अब कुछ अन्य शब्द जिनके साथ कोई नियम लागू नहीं होता। नर मादा, वर वधू, बैल गाय, पुरुष स्त्री, पति पत्नी।
ससुर, सास, साधु, साध्वी, विधुर, विधवा, बहन, बहनोई, युवक, युवती, सम्राट, सम्राज्ञी, विद्वान, विदुषी, कवि, कवयित्री, वीर, वीरांगना। ये थे लिंग बदलो। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ आए होंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। और हाँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और उसी के साइड में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे।